नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 9 अप्रैल 2022 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है शनिवार का है, शुक्ल पक्ष की आठवीं तिथि है, नक्षत्र पुनर्वसु है, योग अतिगंड है। दिन का जो करण है वह विष्टि है और जो रात का करण है वह भव है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वो शुरुआत होगा सुबह छह बजकर बारह मिनट से लेकर सात बजकर छियालीस मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर चार मिनट से लेकर बारह बजकर बावन मिनट तक का होगा। कुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा सुबह नौ बजकर बीस मिनट से लेकर दस बजकर चौपन मिनट तक और यमगंड काल दोपहर दो बजकर दो मिनट से लेकर तीन बजकर छत्तीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा मिथुन राशि में भ्रमण कर रहा है और रात नौ बजकर इक्यावन मिनट के बाद यह चंद्रमा कर्क राशि में भ्रमण करेगा। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा नेपच्यून और गुरु के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार रवि और बुध के साथ केंद्र योग भी करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में स्थित नेपच्यून और गुरु के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में स्थित रवि और बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो आज का जो संपूर्ण दिन है वो आपके लिए काफी ज्यादा बिजी डे साबित हो सकता है। जो भी महत्वपूर्ण काम है वो आप कर सकते हो। आपकी ज्यादा ट्रैवलिंग वगैरह भी हो सकती है, काफी ज्यादा घूमना फिरना हो सकता है। जो भी महत्वपूर्ण काम जैसे मैंने कहा वो आप हाथ में ले सकते हो और वो पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। उसी प्रकार आपके सामने जो भी आपके महत्वपूर्ण काम है उसके संदर्भ कुछ ऑब्स्टेकल्स अगर आते हैं तो उसके संदर्भ कुछ इंट्यूशन, अंतःप्रेरणा जिसे हम कहते हैं, वो भी आप सक, आपको आ सकती है। अंदर से ही कोई विचार आएगा जो कि आपको मार्गदर्शन भी करेगा कि कोई भी समस्या हो उससे कैसे बाहर निकला जाए। तो आपकी जो अंतःप्रेरणा है या फिर आपके अंदर से भी जो भी विचार आते हैं उसके ऊपर जरूर आप ध्यान दीजिए। उसी प्रकार अगर आप काम करते हो तो आपके जो काम है वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। किसी को कोई प्रोमिसेस करने हैं, कमिटमेंट करने हैं, किसी भी प्रकार के अन्य काम जो कि महत्वपूर्ण है वो अगर आप कर, करना चाहते हो आज के दिन कर सकते हो और वो काफी अच्छे तरीके से पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। आज आपके जो अनुमान है वो सही साबित होते हुए नजर आएंगे।
इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के दशम भाव में स्थित नेपच्यून और गुरु के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित रवि और बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो काफी अच्छा दिन है आपके लिए। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड यदि आपकी इसके यदि आपको इसके पहले स्ट्रेस या फिर टेंशन है तो, तो अभी आप समझ जाओगे कि जो भी आप काम कर रहे हो वो सही मायनों में पूरे होते हुए नजर आएंगे। मतलब जो भी काम आपने सोचा था उसके बारे में इम्प्लीमेंट किया था तो वो काम उसके संदर्भ में कुछ अच्छे इंट्यूशंस या फिर उसके संदर्भ में कुछ अच्छी जो खबर है वो आ सकती है, जिसकी वजह से आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफ़ी अच्छे तरीके से बन सकता है। उसी प्रकार आज के दिन कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की भी संभावना काफ़ी अच्छी बनती है। कुछ नई इन्वेस्टमेंट वगैरह भी आपकी हो सकती है। तो कुल मिला के देखा जाए तो आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के भाग्य भाव में स्थित गुरु और नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित रवि और बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। काफी अच्छा दिन है आपके लिए। कुछ अच्छे इंट्यूशंस आज के दिन आपको आ सकते हैं। जो मिथुन राशि के व्यक्ति धार्मिक या फिर आध्यात्मिक मार्ग में है उनके लिए आज का जो दिन है काफी अच्छा देखा जाएगा। कुछ अच्छे इंट्यूशंस, अंत प्रेरणा जिसे हम कहते हैं, वो आपके लिए आ सकते हैं। सामान्य जन है उनके लिए भी ये जो आज का जो दिन है बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। आपके जीवन में जो भी समस्याएं हैं, यदि वो किसी भी फील्ड या फिर क्षेत्र से रिलेट करते हैं, आज के दिन कुछ अच्छी बातें आपके साथ हो सकते हैं। उसके संदर्भ में कुछ सॉल्यूशंस आपके सामने आ सकते हैं, तो जरूर उसके ऊपर काम कीजिए। उसी प्रकार अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो हार्मनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। तो कुल मिला के देखा जाए तो आज का आपका जो दिन है काफ़ी अच्छा और महत्वपूर्ण साबित होगा। उसी प्रकार आज के दिन कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के अष्टम भाव में स्थित गुरु और नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा के नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित रवि और बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है काफी शांततापूर्वक बीत सकता है। आ, कुछ आज के दिन आपका कहीं घूमना फिरना भी हो सकता है, लेकिन जो काम आप हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। एक अलग ही प्रकार की शांति आज आप फील कर सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन किसी भी प्रकार की कमिटमेंट, प्रोमिसेस या फिर इन्वेस्टमेंट बिल्कुल भी नहीं करना, बस यही बात ध्यान में रखिए। बाकी देखा जाए तो आज का जो दिन है आपके लिए नॉर्मल साबित होगा। किसी प्रकार का स्ट्रेस या फिर टेंशन बिल्कुल भी आप आज के दिन फील नहीं करोगे।
इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के षष्ठ आप ही के सप्तम भाव में स्थित गुरु और नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित रवि और बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी होगा। कुछ अच्छे लाभ वगैरह आपको मिल सकते हैं। उसी प्रकार आज ही के दिन अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो इंटरेक्शन है वो बहुत अच्छी देखी जाएगी। उनसे दी गई सलाह पर अगर आप काम करते हो तो आपके जो काम है वो बनते हुए नजर आएंगे। आपके जो मित्र परिवार है उनसे भी आपको आज, आपको आज के दिन कुछ अच्छी सलाह मिल सकती है, मदद मिल सकती है। सिर्फ आज के दिन थोड़ा सा अपने स्वास्थ्य के बारे में ध्यान रखना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के षष्ठ भाव में स्थित गुरु और नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित रवि और बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहां पर के जो लोग होंगे वो आपके लिए काफी ज्यादा मददगार साबित होंगे। उसी प्रकार अगर आप जॉबलेस है तो जॉब मिलने की संभावना काफी अच्छी बनती है। अगर आप नया अगर आप जॉब में बदलाव करना चाहते हैं तो भी आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। सिर्फ आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो दिन आपके लिए काफी अच्छा होगा। आपके काम के एप्रिसिएशन भी आज के दिन देखी जाएगी। तो कुल मिलाकर आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो भी काफी अच्छा देखा जाएगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के पंचम भाव में स्थित गुरु और नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में स्थित रवि और बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। दिन काफी अच्छा है आपके लिए, खास करके आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफी अच्छा देखा जाएगा। अलग ही प्रकार का आनंद या फिर उत्साह या फिर ऊर्जा आज आप में देखी जा सकती है। आज अपने आपके मन में जो भी काम है वो आप पूरे कर सकते हो। थोड़ा सा बिजी शेड्यूल होगा लेकिन काम आपके पूरे होते हुए नजर आएंगे। खास करके आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। उसी प्रकार अगर आपको किसी भी प्रकार के नए काम शुरुआत करने हैं तो उसके संदर्भ में कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह आज के दिन आपको मिल सकते हैं, आ सकते हैं, उसके ऊपर आप जरूर काम कर सकते हो। उसी प्रकार आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। कुल मिला के देखा जाए तो आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के चतुर्थ भाव में स्थित गुरु और नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके पंचम भाव में स्थित रवि और बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है घर के जो लोग हैं उनके साथ आज आपकी जो हारमोनी है वो काफी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार आज के दिन इनकम सोर्स के बारे में या फिर पैसे किस प्रकार से अर्न किए जाए इसके संदर्भ में भी कुछ अच्छी बातें, कुछ अच्छे इंट्यूशंस आ सकते हैं। उसी प्रकार भविष्य के बारे में अगर आपने कोई नई सोच की है, नई कोई नया कोई प्लान किया है, तो उसके संदर्भ में भी कुछ अच्छी बातें, कुछ अच्छी अंतःप्रेरणा जिसे हम कहते हैं, विचार आपके मन में आ सकते हैं। उसके ऊपर अगर आप काम करते हो काम करते हो तो भविष्य में जाके उससे आपको कुछ अच्छे फायदे वगैरह मिल सकते हैं। तो कुल मिला के देखा जाए तो आज के दिन आपको जो सोच विचार आएंगे उसके ऊपर जरूर एनालाइज करना और उसके संदर्भ में जो विचार है उसके ऊपर अगर आप अमल करते हो तो भविष्य में जाकर आपको उसके कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। उसी प्रकार जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड छोटे-मोटे विचार जो कि थोड़े नेगेटिव हो सकते हैं, आ सकते हैं। सिर्फ थोड़ा सा आपके सेहत के बारे में ध्यान रखना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के तृतीय भाव में स्थित गुरु और नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए। खास करके अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो काफी अच्छी देखी जाएगी। आज के दिन महत्वपूर्ण काम आप हाथ में ले सकते हो और वो काफी अच्छी तरीके से पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। आज के दिन किसी भी प्रकार की इंट्यूशन, अंतःप्रेरणा अगर आपको मिलती है किसी भी क्षेत्र के बारे में तो जरूर उस, उस पर काम कीजिए, काम कीजिए। आज आपका, आज आपकी जो एनर्जी लेवल है वो भी काफी अच्छी देखी जाएगी। अगर आप धार्मिक या फिर आध्यात्मिक मार्ग में हैं तो कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह आपके लिए आ सकते हैं, जरूर उस पर काम कीजिए। हालांकि आज का जो दिन है थोड़ा सा आप बिजी रहोगे लेकिन आपके काम बनते हुए नजर आएंगे। तो कुल मिला के देखा जाए तो आज का जो दिन है आपके लिए बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के द्वितीय भाव में स्थित गुरु और नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित रवि और बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान रखना ज्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार आज के दिन अगर आप जॉबलेस हो, अगर आप जॉब आपको जॉब नहीं मिल रही है तो आज का जो दिन है आपके लिए काफी अच्छा और महत्वपूर्ण साबित होगा। जो भी आप काम करोगे वो पूरे होते हुए होते हुए नजर आएंगे। खास करके आपका जो कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड रिलेटेड कुछ अच्छी बातें हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित नेपच्यून और गुरु के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित रवि और बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं, आज का जो दिन है आपके लिए काफी अच्छा और महत्वपूर्ण साबित होगा। आपके जो रिलेशनशिप में व्यक्ति है उनके साथ आज आपकी हार्मनी है वो काफी अच्छी देखी जाएगी। आज के दिन आपको कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह भी आ सकते हैं, जरूर उस पर काम कीजिए। कुल मिला के देखा जाए तो आज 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 आपका जो मूड है वो काफी अच्छा देखा जाएगा। सेहत के बारे में थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक होगा। उसी प्रकार अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तू तू मैं मैं हो सकती है।
इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में स्थित गुरु और नेपच्यून के साथ ये चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके आप ही के राशि में स्थित रवि और बुध के साथ ये चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो घर के जो लोग हैं उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफी अच्छी देखी जाएगी। आज के दिन आप थोड़ा घर पर रहना पसंद करोगे और आराम करना पसंद करोगे और वो आराम आपको मिलेगा भी। सिर्फ थोड़ा सा सेहत के ऊपर ध्यान रखना आवश्यक होगा। आप अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन कुल मिला के देखा जाए तो आज का जो दिन है जैसा आप चाहते हो उसी प्रकार से बीतने वाला है। तो दोस्तों ये था दिनांक 9 अप्रैल 2022 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।